वैसे ना यार भाई, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने trading अकाउंट का कैपिटल जो है कैसे मैनेज करेंगे। हमने बहुत से लोगों को देखा है कि जब भी शुरुआत में trading करने आते हैं तो अपने trading अकाउंट में केवल पैसा ऐड करते जाते हैं, ऐड करते जाते हैं, पे आउट नहीं लेते हैं। देखिए एक बात मैं आपको बता दूं, ये वीडियो जो है मैं अपने एक्सपीरियंस के बेस में बता रहा हूं कि आपको कैसे कैपिटल मैनेज करना है। देखिए एक बात मैं आपको बता दूं, सबसे पहले आपको क्या करना है कि जब भी आप अपने trading अकाउंट में अपना पैसा ऐड करें तो उसका केवल 50% या 60% कोशिश करें कि 60% से ज्यादा ट्रेड ना ले। यानी कि आपके अपने कैपिटल में यदि 10,000 रुपए ऐड करें तो अब आपको यहां पर 6,000 रुपए से ज्यादा ट्रेड नहीं लेना है। अब आपके दिमाग में यह भी Question आएगा कि हमें यहां पर ज्यादा क्यों नहीं ट्रेड लेना है, इसका भी मैं आपको बताता हूं। देखिए मान लीजिए यहां पर आप 10,000 रुपए आप अपने कैपिटल में ऐड किए हैं। अब देखिए क्या होता है ना कि जब भी हम ऑप्शन trading करेंगे तो वहां पर 100 आउट ऑफ 100% चांसेस नहीं है कि हमारा प्रॉफिट बुक हो जाए, ऐसा तो नहीं है भाई। यहां पर यह भी हो सकता है कि हमारा प्रॉफिट भी बुक हो सकता है और हमारा लॉस भी बुक हो सकता है। देखिए यहां पर हमने देखा ना, जो बिगिनिंग में ट्रेड करते हैं ज्यादातर उनका एक आध दो बार प्रॉफिट बुक हो जाता है, फिर लॉस ही बुक होता है। ऐसा मेरे साथ भी हुआ था। अब देखिए यहां पर क्या करना है, आपको 50% या 60% ही ट्रेड करना है। अगर मान लीजिए यहां पर आप 60% यानी कि 10,000 रुपए ऐड किए हैं और 6,000 रुपए का ट्रेड करते हैं, अगर मान लीजिए उसमें से लॉस आप कुछ कर देते हैं 1,000-1,500 रुपए का, तो कोई बात नहीं है, यहां पर उतना दिक्कत नहीं होगा क्योंकि भाई आपके पास और कैपिटल यहां पर बचा हुआ है। अब वहीं पर मान लीजिए यदि एक एग्जाम्पन रखिए कि यदि आप यहां पर 10,000 रुपए अपने trading अकाउंट में ऐड करते हैं और 10,000 रुपए का पूरा ट्रेड ले लेते हैं, तो यहां पर यदि मान लीजिए लॉस बुक करेंगे तो यहां पर अब आपको लॉस बुक करना पड़ेगा। तो 2,000 2,500 रुपए का जब लॉस बुक कर लेंगे तो आपके पास बचा 7,500 रुपए। तो यहां पर क्या होगा कि ज्यादा लॉस बुक कर लेंगे। तो यही मैं आपको बता रहा हूं, यदि नहीं समझ में आ रहा तो सिंपल सी भाषा में समझ लीजिए कि आपको यहां पर trading अकाउंट में जितना भी आपका कैपिटल है उसका 60% से ज्यादा आपको ट्रेड करना ही नहीं है। अब नंबर दूसरी बात को ध्यान में रखिए, जब भी आप ट्रेड करिएगा तो स्टॉप लॉस लगाकर ट्रेड करिएगा। स्टॉप लॉस में क्या होता है कि आपको यहां पर पहले से आप यहां तय कर देते हैं कि हम इतना परसेंट केवल लॉस सह सकते हैं, बाकी उससे ज्यादा लॉस नहीं सह सकते हैं। यदि आपको नहीं पता कि स्टॉप लॉस क्या होता है और स्टॉप लॉस कैसे लगाया जाता है तो मेरे ये वीडियो जाके जरूर देखिएगा। अब नंबर तीसरी बात जो होता है ना, वो अक्सर लोग गलती करते हैं कि 10,000 रुपए अगर अपने कैपिटल में ऐड किए तो सबसे पहले 10,000 रुपए का पे आउट लेना नहीं बनता है। मतलब वो 10,000 रुपए का पूरा पे आउट नहीं लेते हैं। वो क्या करते हैं, प्रॉफिट बुक करते हैं, 3 दिन प्रॉफिट बुक करते हैं, प्रॉफिट बुक करते करते अब पे आउट नहीं ले रहे हैं, पूरा पैसा लगाते जाते हैं। यानी कि मान लीजिए सीधी समझो में समझिए, एग्जांपल की मदद से समझाता हूं। जैसे कि आप यहां पर अपना कैपिटल 10,000 रुपए ऐड किए, अब मान लीजिए यहां पर 6,000 रुपए ट्रेड कर रहे हैं, मतलब 60% आप ट्रेड कर रहे हैं, 6,000 रुपए ट्रेड कर रहे हैं। आप यहां पर आज के दिन जो है 6,000, मतलब 6 तारीख को आप, जैसा कि मान लीजिए हम डेट भी समझ लेते हैं, मान लीजिए आप यहां पर 6 तारीख को 6,000 रुपए ट्रेड किए, अब उसमें से आपको 500 रुपए का प्रॉफिट हुआ। अब आपका यहां पर कितना कैपिटल हो गया, 10,500 रुपए हो गया, क्योंकि यहां पर आपने 500 का प्रॉफिट बुक किया। अब फिर उसके बाद में मतलब कि 2 दिन 3 दिन लगातार 500, 600, 1000 रुपए का प्रॉफिट बुक करते गए। अब आपका यहां पर कैपिटल बढ़ता गया। अब यहां पर ज्यादातर लोग क्या गलती करते हैं ना, जो भी प्रॉफिट बुक किए हैं उसका पे आउट नहीं लेते हैं।
उसी प्रॉफिट को मिलाकर कैपिटल में मिलाकर उसका भी यहां पर ऑप्शन trading करने लगते हैं। यही सबसे बड़ी गलती रहती है। आपको क्या करना चाहिए कि जब भी आपका जिस दिन भी प्रॉफिट बुक हो, अब आपको क्या करना पड़ेगा, उसका 70% या 60% आपको यहां पर पे आउट ले लेना है। देखिए ज्यादातर गलती यही होता है कि हम यहां पर जब भी पे आउट नहीं लेते हैं ना, तो जब नेक्स्ट डे हमारा मार्केट ओपन होता है तो यहां पर क्या होता है कि जितना भी हमारा कैपिटल था, बाकी हम जितना प्रॉफिट बुक किए थे सबको मिलाकर हम यहां पर ट्रेड ले लेते हैं। तो यहीं पर ज्यादा ज्यादा गलती कर देते हैं। अब हम यहां पर 3 दिन का प्रॉफिट बुक किए रहते हैं, लेकिन हम एक ही दिन जो है 3 दिन का प्रॉफिट प्लस और कैपिटल भी यहां पर गंवा बैठते हैं। ये सबसे बड़ी गलती होती है जो मैंने आपको बताया। अगर आप इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए अपने कैपिटल को मतलब कि हमारी बातों को ध्यान में रखते हुए अगर आप यहां पर सही तरीके से ट्रेड करते हैं इन सभी बातों को गौर से, तो आपका यहां पर कैपिटल जो है बच सकता है, नहीं तो आप यहां पर कर्ज में डूब सकते हैं। ऐसा भी होता है ना कि जब भी हमारा यहां पर कैपिटल ज्यादा डूब जाता है तो हम क्या करते हैं, फ्रेंड से पैसा लेकर, फैमिली से पैसा लेकर हम यहां पर ट्रेड करने लगते हैं। यही सबसे बड़ी गलती होती है। यहां पर आपको ट्रेड नहीं करना है, आपको अपने कैपिटल का 60% ही ट्रेड करना है। बाकी जो मैं आपको रूल्स बताया हूं उन सभी रूल्स को ध्यान में रखना है।